हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my YouTube channel Mafuja की रसोई। दोस्तों, रमज़ान में जब पूरा दिन रोज़ा रखने के बाद इफ्तारी के समय नज़दीक आने लगती है, तब ऐसा लगता है कि सब कुछ बना डालूँ। जो भी बनाओ, पर मीठा बनाना तो मैंडेटरी है, क्योंकि रमज़ान में मीठा सबको चाहिए। तो आज बनाऊंगी एक बहुत ही फेमस मिठाई जिसका नाम है शाहीटुकड़ा। पर इस शाहीटुकड़ा में मैं आज कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स डालने वाली हूँ जो आज तक किसी ने नहीं डाली, और ये एक बहुत ही अच्छा ट्विस्ट है इस मिठाई को। तो आप लोग वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो देखिए, मैंने ले लिया है ब्रेड के स्लाइसेस, अमूल के दूध, कुछ ड्राई फ्रूट्स, हरी इलायची, घिसा हुआ नारियल, और हमको चाहिए चीनी, एक पिंच नमक और घी। तो सबसे पहले हमको इस ब्रेड के स्लाइसेस को अच्छी तरह से छोटे-छोटे पीसेस पे कट कर लेना है और ब्राउन साइड्स को हटा देना है। तो देखिए, ब्रेड के स्लाइसेस को मैंने कट कर लिया है। आप जो भी शेप देना चाहते हैं दे सकते हैं। तो इसके बाद पैन पर मैंने डाल दिया है घी, और घी गर्म होने के बाद अब मैं इसमें डाल दूँगी ब्रेड के पीसेस को। तो ब्रेड के पीसेस को अच्छी तरह से दोनों ही साइड से हमें गोल्डन होने तक इसको फ्राई कर लेना है। दोस्तों, शाहीटुकड़ा दिल्ली की एक एक बहुत ही फेमस मिठाई है, तो आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत अच्छा लगता है और ये बहुत सस्ती भी पड़ता है। तो इस तरह से गोल्डन करके सारे ब्रेड के स्लाइसेस को हमें फ्राई कर लेना है। और अब मैं पैन पर डाल दूंगी थोड़ी सी घी और इसमें डालूंगी अब अमूल के दूध। अब अमूल के दूध डालने के बाद इसमें डाल दूंगी एक पिंच नमक, क्योंकि मीठा में थोड़ा सा नमक डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और फिर दूध को तीन से चार उबाल आने देंगे। तो देखिए दोस्तों, दूध में अच्छी तरह से उबाल आ गया है। तो अब मैं इसमें डाल दूंगी तीन हरी इलायची, और इलायची को मैंने थोड़ा सा खुल के डाला है ताकि दूध में इसका अच्छी तरह से फ्लेवर आ जाए। अब मैं इसमें डालूंगी एक कटोरी घिसा हुआ नारियल और इसको अच्छी तरह से मिला दूंगी। नारियल मिलाने के बाद अब मैं इसमें डाल दूंगी ड्राई फ्रूट्स, और ड्राई फ्रूट्स को भी नारियल के साथ और दूध के साथ अच्छी तरह से मिक्स होने देंगे।
अब देखिए दोस्तों, ये रबड़ी थोड़ा गाढ़ा होने लगा है और हमें थोड़ा गाढ़ा रबड़ी चाहिए। नारियल की वजह से इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो अब मैं इसमें डालूँगी चीनी। आप अपने अनुसार मीठा कम या ज़्यादा कर सकती है। और अब मैं इसको और दो मिनट तक पकने दूँगी। तो देखिए दोस्तों, रबड़ी एकदम रेडी है और इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए साइड पे रख दूँगी। अब ब्रेड को असेंबल कर लेती हूँ। तो इस बोल पे ब्रेड को अच्छी तरह से मैंने असेंबल कर लिया है और ये देखिए, ये है मलाई चमचम और इसे हम चॉप करके इसमें शाहीटुकड़ा में डाल देंगे। और ये है आज का ट्विस्ट, क्योंकि शाहीटुकड़ा में कोई एक्स्ट्रा मिठाई नहीं डाला जाता है, पर आप ये डालकर एक दिन बनाकर खा खाइए और देखिए इसका टेस्ट कितना बेहतरीन आता है। तो इसको डाल दिया मैंने। और दोस्तों ये ऑप्शनल है, ऐसा नहीं है कि इसे डालना ही पड़ेगा। अब देखिए मैं रबड़ी को अच्छी तरह से इस पर थोड़ा थोड़ा करके डाल दूँगी। पूरा का पूरा रबड़ी मैंने इसमें डाल दिया है, पर मुझे ये थोड़ा ड्राई लगा तो मैंने थोड़ा सा दूध और गर्म करके इसमें डाल दिया है। दूध को थोड़ा गर्म करने के बाद थोड़ा ठंडा करना पड़ेगा। अब है बारी शाहीटुकड़ा को गार्निश करने की। तो देखिए मैंने सबसे पहले ले लिया है कटी हुई नारियल, अब लूँगी कटी हुई बादाम, काजू और जो मिठाई मैंने यूज़ किया था उसको थोड़ा सा मैंने कट के रख दिया था अलग से, तो उससे इसको गार्निश करूँगी। और अब इसको फ्रीज़ में आधा घंटा रख दूँगी और इफ्तारी के समय ठंडा ठंडा सर्व करूँगी। तो कैसा लगा इस मिठाई की रेसिपी आप लोगों को? अगर पसंद आए तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन की बेल बटन को ऑन कीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे और मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए। दोस्तों, आप लोगों ने मुझे बहुत सपोर्ट किया और थोड़ा सपोर्ट और कीजिए ताकि मैं भी थोड़ा और आगे बढ़ सकूँ और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आप लोगों के लिए ला सकूँ। तो दोस्तों, मिलती हूँ आप लोगों को, आप लोगों से और एक नई वीडियो में। और हाँ, मैं हर रोज़ सहरी की थाली की वीडियो शेयर करती हूँ, तो मेरे चैनल पे सारी वीडियोस है, तो प्लीज़ उसे भी चेकआउट कर लीजिए। तो मिलते हो अगले वीडियो पे। Bye, thank you.